सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज Rvnl के बारे में। यहाँ पर एक अच्छी न्यूज़ भी आई थी, बट इस शेयर में आप देख रहे हैं आज भी गिरावट देखने को मिली है। और ये जो न्यूज़ है ये दिन में आई थी आज यहाँ पर, बट नेगेटिव रिटर्न्स ये शेयर प्रोवाइड कर रहा है। न्यूज़ देखते हैं हम इस video में क्या है वो न्यूज़, और बताऊंगी इस video में क्या इसका एक important resistance level and support level है। सो पूरी video वॉच कीजिएगा। एंड गाइज उससे भी पहले आप लोग हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हमने दिया था प्रीवियसली, आप देखेंगे ओसवाल ग्रीन टेक का शेयर दिया था। हम मतलब दिन का सुबह सुबह यहाँ पर एक दो स्टॉक प्रोवाइड कर देते हैं जिसमें ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी होती है या ब्रेकआउट हो चुका होता है। सो ओसवाल ग्रीन टेक दिया था हमने, जिसके कि ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। सो चलिए directly न्यूज़ पर चलते हैं हम। तो आप देखेंगे आज यहाँ पर एक अक्टूबर को ये न्यूज़ आई है। तो यहाँ पर कल यहाँ पर तेज़ी देखने को मिलेगी या नहीं बताते हैं आगे। बाकी आप देखेंगे इनको एक ऑर्डर रिसीव हुआ है जिसकी जो वर्थ है वो है 283 करोड़। Rvnl को मतलब एक ये प्रोजेक्ट मिला है जिसकी कॉस्ट है 283 करोड़, जो कि मतलब बहुत अच्छी अमाउंट है, बहुत अच्छी कॉस्ट है। बट इस शेयर में आप देखेंगे गिरावट ही आज देखने को मिली है। प्रीवियसली भी आप देखेंगे एज सच कुछ अच्छे रिटर्न्स इसने प्रोवाइड नहीं किए हैं पास्ट फाइव डेज में भी। वन मंथ में देखा जाए तो वन मंथ में भी अभी इसके नेगेटिव रिटर्न्स चल रहे हैं। वैसे मोस्टली जो पीएसयू है इनके अभी नेगेटिव रिटर्न्स ही चल रहे हैं। बाकी पास्ट सिक्स मंथ में तो बढ़िया रिटर्न्स प्रोवाइड किए इसने, हंड्रेड परसेंट आप देख रहे हैं यहाँ पर। एंड ईयर टू डेट में भी देखेंगे आप रिटर्न्स इसके बढ़िया नज़र आ रहे हैं, one hundred eighty eight percent. One year में two hundred four percent return है, ये भी सही है। फाइव ईयर्स में देखा जाए सो twenty one hundred eighty one percent इसके रिटर्न्स रहे हैं। सो ओवरऑल जो रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं इसके वैसे तो सही नज़र आ रहे हैं, बढ़िया नज़र आ रहे हैं। देखेंगे आप ऑल टाइम में भी वही रिटर्न्स मतलब ठीक है, अभी पाँच साल ही हुए हैं, सो उस हिसाब से ऑल टाइम में भी रिटर्न्स इसके सही नज़र आ रहे हैं। चलिए directly चलते हैं हम चार्ट पर, क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। तो अभी तो आप देखेंगे जो इसकी क्लोजिंग हुई है ये 524 रुपीज़ के अराउंड हुई है। वैसे अपट्रेंड मूवमेंट इस शेयर में देखने को मिल सकता है। इसका जो सपोर्ट लेवल रहेगा ये 496 या 500 रुपीज़ के अराउंड कह सकते हैं हम, यहाँ पे इसके अराउंड रहने वाला है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। बाकी यहाँ पे 550 के अराउंड ये जाता हुआ दिख सकता है। अगर ये 551 के अबाउ सस्टेन करे सो 610 के अराउंड आपको एक रेजिस्टेंस दिखा सकता है।
सो वेट कीजिए, यहाँ पर न्यूज़ के चलते आज तो तेज़ी देखने को नहीं मिली है, बट यहाँ पर कुछ दिनों बाद इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। सो वेट कीजिए, इस स्टॉक में मिड टर्म पर्सपेक्टिव से भी आपको 650 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। वैसे बेटर रहेगा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड रखिए। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। Thanks for watching.